हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आज के इस video में। और आज हम some important question of exponent के बारे में बात करने वाले हैं। मतलब ghatank से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो क्लास नाइन्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। क्लास नाइन्थ, टेंथ, जब सभी चीज़ों में ये इस्तेमाल होने वाला है। जिस भी क्लास में आप हैं, अगर मैथ से हैं तो इन सभी चीज़ों को आपको क्या करना है, जानना चाहिए। बिल्कुल देखिए यहाँ पे क्या है, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। पहले क्या है, रूट अंडर रूट, पहले तो हम इसको राइट कर ही दें। क्या है ये, three the power minus two है। ये आप लिख सकते हैं अंडर रूट थ्री पे पावर क्या चाहिए, माइनस टू। तो इसको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना। तो आपको अगर हम बता दें रूट का मतलब होता है क्या चीज़, अगर ए पर रूट है इसका मतलब ए पर वन बाई टू पावर है, क्योंकि यहाँ टू क्या होता है, साइलेंट रहता है, ध्यान रखिए। ये स्क्वायर रूट है, तो स्क्वायर रूट अगर इस सिंबल को आप हटाते हैं, सूट्स को हटाते हैं, तो उस पर जो पावर होता है वो एक्सपोनेंट जो होता है वो क्या बनता है, वन अपान टू बनता है। ये आपका क्या है, बेस, और ये क्या है आपका पावर है, और उसी पावर का एक दूसरा नाम क्या होता है, एक्सपोनेंट यानी घात होता है। ठीक है, यानी यहाँ आपका आपका घात कितना हो गया, वन अपान टू, और आधार यहाँ क्या है, ए है, ये क्या है, आधार है। ठीक है, तो आधार और घात से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, पहले उस फार्मूले को ही हम डिस्कस कर लें। देखिए ए यहाँ क्या है, बेस है, आधार है, तो आधार पे पावर कितना है, यम, और उस पे भी होल पावर कितना है, एन है। तो अगर इस तरीके से चाहे जितनी बार भी हो पावर का पावर का पावर, तो उसको आपको क्या करना होता है, मल्टीप्लाई करना होता है। ध्यान रखिएगा, अगर किसी नंबर के ऊपर पावर पे पावर लगा चलता चला गया तो उसको आपको क्या करना है, बस केवल मल्टीप्लाई करना है, गुणा कर देना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे पावर एन था होल पावर, तो इसको हमने ए पे पावर एम एन लिख दिया। फिर दूसरा फार्मूला है, अगर बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाता है। देखिए ए पे पावर एम प्लस एन हमने लिख दिया। मल्टीप्लाई के केस में केवल ऐसा होता है, ए पे power m into a power n is equal to क्या लिख देंगे हम लोग, a the power m plus n लिख देंगे। और डिवाइड के फॉर्म में लिख सकते हैं a the power m minus n, क्योंकि ये ए पे पावर एन जो वैल्यू जब ऊपर जाता है तो इस पर माइनस वन का पावर लग जाता है। ठीक है, और जब फिर इस तरीके से ये हो जाएगा minus n plus m solve होकर के ए पे पावर एम माइनस एन, आपको प्रूफ नहीं करना, प्रूफ करने के लिए आपको अलग से बताया जाएगा। फिलहाल यहाँ के लिए आपको याद रखना ए पे पावर एम अपान ए पे power n is equal to a पे पावर एम माइनस एन। किसी भी नंबर पे अगर जीरो पावर लगा है तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। आपको हमेशा रिमेंबर करके रखना है। अगर कोई नेगेटिव नंबर है तो इसको वन अपान करके हम लोग प्लस बना सकते हैं। ठीक है ना। अब देखते हैं क्वेश्चन को, जिस क्वेश्चन को हमको यहाँ पे सॉल्व से करना है या सिंप्लीफाई करके उसका वैल्यू बताना है।
तो रूट में क्या थ्री पे पावर माइनस टू है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं सिंप्लीफाई करते हुए, three the power minus two का होल पावर लिख सकते हैं क्या, वन बाई टू। यानी इस सूट्स वाले सिंबल को, स्क्वायर रूट वाले सिंबल को हटाएंगे तो होल पावर कितना लगाएंगे, वन अपॉन टू लगा देंगे। अब हमारा इस तरीके से ये कन्वर्ट हो गया कि नहीं, देखिए ए पे पावर एम पे पावर एन इस तरह है ये, तो इसको लिख सकते हैं three the power minus two into one by two, two से टू हो जाएगा कैंसिल, तो थ्री पे पावर माइनस वन, इसको आप लिख सकते हो वन अपान थ्री। देखो आप ये किस फार्मूले पर है, इस फार्मूले पे बेस्ड है। तो ए थ्री पावर माइनस वन को लिख सकते हैं वन अपान थ्री, आपका ये पहले क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन को पहले हम राइट कर दें, क्या है, थ्री अपान फाइव का होल पावर वन बाई फोर का होल पावर कितना, माइनस वन अपान फाइव है। इसी को सिंप्लीफाई करना है। तो देखिए फिर से पावर का पावर है तो आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई करने के सिवा और कोई काम नहीं बचता यहाँ के लिए। तो one upon four into minus one upon five multiply करेंगे तो देखिए कोई किसी से कैंसिल होने वाला नहीं है, तो ऊपर ऊपर यानी न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करिए तो माइनस वन अपान ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक, अगर आप इसको प्लस का बनाना चाहते हैं तो इसको फाइव अपान थ्री लिख सकते हैं, उल्टा कर दीजिए, फाइव ऊपर चला जाए और थ्री नीचे, तो ये माइनस वन बाई ट्वेंटी को प्लस का वन बाई ट्वेंटी आप लिख दोगे और यही आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। यानी यहाँ हमने एक फार्मूला यूज किया, ए पे पावर ए अपान बी था ये, होल पावर अगर यम है या माइनस का यम है, इसको लिख सकते हैं बी अपान ए पे होल पावर क्या चीज़, प्लस का यम। अगर बी को ऊपर लिख दें और ए को नीचे तो ये जो माइनस है वो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। ये है आपका क्या चीज़, सेकेंड क्वेश्चन को भी हमने क्या कर दिया, सिंप्लीफाई कर दिया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है, सिक्सटीन पे पावर कुछ लिखा हुआ है, वन बाई टू का होल पावर फिर से वन बाई टू है। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, उस क्वेश्चन को राइट करेंगे। तो चलिए राइट कर देते हैं। ये हो गया सिक्सटीन का होल पावर वन बाई टू और का फिर से होल पावर क्या वन बाई टू। हम इसको क्या कर सकते हैं भाई, यहाँ पे पावर के पावर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसी फार्मूले को यूज कर लेते हैं। तो लिख दिया हमने सिक्सटीन पे power one by two into one by two हो जाएगा सिक्सटीन पे पावर कितना वन बाई फोर। अभी देखिए फोर को हम सिंप्लीफाई कर, सॉरी सिक्सटीन को हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं। टू एट या सिक्सटीन हो जाएगा, टू फोर या एट हो जाएगा, टू टू या फोर, टू वन या टू, यानी सिक्सटीन के प्लेस पे टू दी पावर फोर लिख सकते हैं कि नहीं। हमने क्या कर दिया, सिक्सटीन का फैक्टर बना दिया, फैक्टर यानी उसका क्या गुणनखंड कैलकुलेट कर लिया, टू पे पावर फोर मिलता है तो टू पे पावर फोर बन गया और वन बाई फोर पहले से था तो टू पे power four into one by four बनेगा, फिर से फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा टू, आपका ये क्वेश्चन नंबर थर्ड भी सिंप्लीफाई हो गया। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। यहाँ देखेंगे पहले क्वेश्चन तो राइट कर दें हम। क्वेश्चन में क्या है, फिफ्थ रूट भी बात कर लिया है, फिफ्थ रूट, फोर्थ रूट और वैल्यू का स्क्वायर वैल्यू भी है। तो ऐसे कई चीज़ें हैं उसमें, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो देखते हैं इसको कैसे सिंप्लीफाई करना है। यहाँ अगर कोई वैल्यू लिखा, देखिएगा ये सिंबल का भी मीनिंग होता है। अगर इस गड्ढे में कोई वैल्यू लिख दिया गया तो इसका मतलब क्या है, अगर ये वैल्यू ए हो तो ए पे वन बाई फाइव है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये फिफ्थ रूट को रिप्रेजेंट किया, अगर यहाँ थ्री लिख दिया गया तो इसका मतलब ये थर्ड रूट की बात कर लिया। टू जल्द लिखा नहीं जाता, टू साइलेंट रहता है, इसलिए यहाँ पे स्क्वायर रूट पढ़ दिया जाता है। टू के अलावा अगर कोई भी वैल्यू रहेगा तो यहाँ पे लिखा जाता है, ध्यान रखिएगा। ये आपका क्या हो जाता है, स्क्वायर रूट हो जाता है, ये आपका क्यूब रूट हो जाता है, ये आपका फोर्थ रूट हो जाता है, ये आपका फिफ्थ रूट और ऐसे ही सिक्स रूट, जैसे भी मिलता जाएगा यही इसी गड्ढे में इसी वैल्यू को लिखा जाता है, ध्यान रखें। अगर ये यहाँ बाहर लिखें तो ऐसा कुछ नहीं, लेकिन अगर वहाँ पे उस गड्ढे में लिख दिया गया इसका मतलब वो क्या है, उतना वो रूट है, उसका वैल्यू है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे फाइव है और फिर फोर्थ रूट का नाम लिया, फोर्थ रूट हो गया और थ्री का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब हम क्या करें, इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हैं अगर, तो अंदर से चलते हैं बाहर की तरफ। ये क्या है, थ्री का स्क्वायर है, इसको हम ब्रैकेट, अगर इसको हम हटाना चाहें फोर्थ रूट को तो क्या लिखेंगे, वन बाई फोर लिखेंगे, और फिफ्थ रूट को हटाना चाहें तो यहाँ पे वन बाई फाइव लिखेंगे। अब देखिएगा पावर का पावर का पावर है तो सीधे सीधे मल्टीप्लाई करिए, two into one by four into one upon five. देखिए टू से फोर हो गया कैंसिल, तो थ्री पे पावर टू फाइव जा टेन, वन बाई टेन हो जाएगा आपका यहाँ का आंसर। तो इस तरीके से ये भी आपका क्या होगा, क्वेश्चन नंबर फोर भी सिंप्लीफाई हो गया। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को कैसे हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या है, बहुत ही इजी का काम है एकदम बिल्कुल। इलेवन पे पावर क्या वन बाई टू है और बाई इलेवन पे पावर वन बाई फोर है। ये देखिएगा आपका ये वाला फार्मूला यहाँ पे अप्लाई होने वाला है, तो इसको हम लिख सकते हैं क्या चीज़, eleven the power one by two minus one by four. फिर आगे क्या कर सकते हैं, इलेवन में पावर देखिए टू और फोर के एलसीएम कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। टू से फोर को डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा, टू मिलेगा मल्टीप्लाई कर देने से, और फिर माइनस वन, तो इज इक्वल टू इलेवन पे पावर वन बाई फोर हो गया आपका यहाँ का भी आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी आपका सिंप्लीफाई हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर सेकेंड और यहाँ का ये थर्ड बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन है।
तो इन सभी स्पेशल क्वेश्चन को भी हमको क्या करना चाहिए, सॉल्व करना चाहिए, जानना चाहिए कि इस तरीके के भी क्वेश्चन होते हैं। तो सबसे पहला काम, अगर इस क्वेश्चन के मीनिंग की बात करें तो यहाँ देखेंगे एल एच एस इतना है और आर एच एस आपको लाना है वन, यानी आपको प्रूफ करना है, सिद्ध करना है कि अगर इतने को आप सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू क्या आएगा, वन आएगा। तो सबसे पहला काम, हम एल एच एस को यानी लेफ्ट हैंड साइड को राइट करेंगे। X the power a minus b का होल पावर क्या है, ए प्लस बी है। फिर into x the power b minus c का होल पावर है हमारा क्या चीज़, बी प्लस सी है, और फिर into x the power c minus a का whole power c plus a है। ये एल एच एस हो गया। फिर अगर आप सॉल्व करने की बात करें तो देखिएगा पावर का पावर लगा हुआ है, तो आप क्या करते हो, मल्टीप्लाई करते हो। X the power a minus b एक ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में ए प्लस बी आप लिख दिए, फिर into x the power b minus c और फिर बी प्लस सी हो जाता है। ये आपका क्या है, माइनस है सी, ठीक है। और फिर into x the power c minus a and second bracket c plus a हो जाता है। अब आपको बता दें यहाँ एक फार्मूला होता है a square minus b square is equal to क्या, ए माइनस बी और फिर ए प्लस बी। ये सारे के सारे डेटा आप देख रहे होंगे, a minus b a plus b, a minus b a plus b, इसी तरीके से दिख रहे हैं। इनको लिख सकते हैं x the power a square minus b square, फिर into x the power b square minus c square और फिर into x the power c square minus a square हो जाएगा। बेस देखिए सेम है तो पावर क्या होता है, ऐड हो जाता है। तो x the power a square minus b square plus इसको ऐड कर दें b square minus c square, फिर इसको ऐड कर दें plus c square minus a square हो जाता है। अब क्या करेंगे, ये देखिए बी स्क्वायर से b square cancel, c square से सी स्क्वायर कैंसिल और ए स्क्वायर से भी ए स्क्वायर कैंसिल, यानी एक्स पावर जीरो मिल जाता है और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा वन, और यही आपका क्या है आर एच एस टर्म हो जाता है और आपका यहीं पर तुरंत क्वेश्चन प्रूव्ड भी हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर हम बात करें तो इसको कैसे हम सिंप्लीफाई करेंगे, तो चलिए लिख देते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ पे हमको करना क्या है, यदि इतना is equal to इतना हो तो x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे हमको x की वैल्यू बताना है कि क्या होगा x की वैल्यू। यहाँ x एक यहाँ है और यहाँ भी है, दो जगह है। तो क्वेश्चन को राइट करें, क्या है ये सिक्स अपॉन फाइव है होल पावर x, फिर इंटू यहाँ पे फाइव अपन सिक्स है और होल पावर क्या है टू एक्स है is equal to one hundred twenty five upon two hundred sixteen है। ये देखिए दोनों सेम नहीं लग रहा है, ये सिक्स अपन फाइव है, ये फाइव अपन सिक्स है। तो हम क्या करेंगे, इसको पहले सीधा करें, इसको हम फाइव अपन सिक्स बना दें। अगर ऐसा करेंगे ये जो प्लस का यक्स है ना तो ये माइनस के यक्स में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ ये फाइव अपन सिक्स तो है ही, इस पर होल पावर क्या टू एक्स हो गया।
और 125 यानी 5 का क्यूब होता है, ठीक है, और 216 6 का क्यूब होता है, दोनों पर क्यूब एक साथ लगा दिया हमने, ठीक। अब ये क्या बेस सेम है तो पावर फिर से ऐड हो जाएगा, तो यानी फाइव अपान सिक्स पे होल पावर कितना लिखेंगे, minus x plus two x is equal to five upon six का होल पावर कितना, थ्री हो जाएगा। जिनको ये चीज़ ना समझ में आए तो समझ ले 125 का जब आप फैक्टर निकालेंगे तो 5 यहाँ 25 हो जाएगा, फिर 5 यहाँ 5 हो जाएगा, यहाँ 1, तो इसको आप लिख सकते हैं 5 पे पावर 3। और ऐसे ही 216 का भी आप करेंगे तो ये 6 से करें तो फिर 6 से, फिर 6 से, तो ये 6 पे पावर 3 हो जाएगा और ओवरऑल हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब देखिएगा दोनों साइड में क्या five point six, five point six हो गया, तो अगर बेस सेम होता है बोथ साइड तो यहाँ पे एल जो पावर होता है ना वो भी सेम हो जाता है। तो यहाँ लिखें minus x plus two x is equal to कितना थ्री, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स is equal to क्या आएगा, थ्री आएगा, आपका यहाँ का आंसर हो जाएगा। तो ऐसे ही आपका ये क्या थे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे क्लास नाइन्थ लेवल के, और ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये आपके बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे, अगर इन सभी क्वेश्चन का आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो तो एक्सरसाइज के बहुत सारे क्वेश्चन आपके क्या हो जाएंगे, सिंप्लीफाई हो जाएंगे और सॉल्व भी हो जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें, हमें बताएं आपको वीडियो कैसा लगा, और चैनल को ज़रूर सब सब्सक्राइब करें, और इसी के साथ साथ दोस्तों के पास अपने शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं इस प्रकार के कुछ और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय।